सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुविचार सी कुछी चीचे कमजोर की हिफाज़त में मैफूज रहती है, जैसे मिट्टी की गुल्लक में लोहे के सिक्के, बस विश्वासोना चाहिए बारिस में नहाना असान तो है, लेकिन रोज नहाने के लिए हम बारिस के सहारे नहीं रह सकती इसी प्रकार भाग्य से कभी-कभी चीजे असानी से मिल चाती है, किन्तु हमें सब भाग्य के भरोसे नहीं जी सकती तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तो इंसान है और तार नहीं गीर उठ चल दोड फिर भाग, क्योंकि जीवन संशिप्त है, इसका कोई सार नहीं आज का पंचांग, 5 नवंबर 2019, देन मंगलवार, कार्तिक माश के शुकलपक्ष के नौमी तिथी, पूर्णर रात रहेगी घनिष्ठ नामक नक्छात्र, सुबच 6 बच का 16 मिलर तक विरजमार रहेगी, इसके उपरान, शद भीशा नक्छात्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल, अर्थात, असुपसब में, दोपहर 2 बच कर 46 मिलर से, 4 बच कर 8 मिलर तक रहेगा आज का भीजीद महुरत, अर्थात, सुपसब में, सुबच 11 बच कर 43 मिलर से, 12 बच कर 26 मिलर तक रहेगा आचेंद्रम मकर रासी पर सम चार बच कर 48 मिलट तक रहेगी इसके उपरान कुमरासी पर संचार करेगी और आशूर्य तुलारासी पर रहेगी कुमरासी 5 नमबर 2019 देन मंगलवार इस दोरा नौकरी में आपका प्रोमोशन हो सकता है अत्वा आपकी आयमें बढ़ोर्ती संभव है करियर को आगे ले जाने में आपकी शमवाश यली एहम भूमी का अदा करेगी आप अपनी बातों को असानी से दुश्रों को समझा सकेंगी जिससे आपको अच्छे पर नाम मिलेंगी अभी भीतर की उर्शा को आगे बढ़ानी का समय है जिम जाने पर आप अपनी उर्शा को बेहता तरीके से संरक्षित और उप्यो कर सकते हैं दिसा में परवर्तन करना अनिवार है पर इस्थीतियों के अनुशार है निर्णली काम पर ध्यान लगाएं यात्रा का शंकेत है अपने स्वतंतर विचारों को अभिव्यक्त कर दी लेकिन आवाज को नीची रखें पुरानी बातों में उल्चे रहने की इस्थान पर बदलाव के लिए जो कुछ भी जरूरी है उस पर फोकस रखें इस समय बेहतर यही होगा कि आप जिनके साथ रहते हैं उनके साथ विवादों में पढ़ने की बचाएं विवादों से दूर ही रहें सौधान्या कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा होगा लेकिन अनावशक खर्ष बढ़ने से तनाव में रहेंगी कुरोध पर नियंदन और वाड़ी पर शियम रखें अन्यथा विवाद में फस सकती हैं आज का दिन अनुकूलता और प्रतिफूलता से मिश्रित फलदाई रहेगा लव लाइफ की बात करें तू अपने काम के प्रति प्रतिबंधा आपको अपनी सांथे से दूल ले जा सकती है इसमें आपकी गलती नहीं है लेकिन अपनी आपको उचित तरीके से अपने शांथी के समक्ष प्रगट करें जो के आपके दिल में हैं जो जुनून और दिवान के आपके प्यार सी गायप हो गई थी वो आपके रिष्टे में फिर से अंकूरित होगी अपने साथी को अपने प्यार की गहराईयों से अवगत करें करियर की बात करें तू आज के दिन आपके लिए काफी हद तक कुद तम रहीगा कुछ मुश्किल कारे को भी आपने समय पर छोड़ दिये थी उन्हें पूरा करने का भी ये उचे समय है आज के दिन आप अपने सारे रुके हवे कारे अपनी उम्मी से ज़्यादा पूरा कर पाएंगे और सारा काम का बोज आज खत्म हो सकता है आज आप में सकारात्माक उर्जया का संचार होगा जो आसपास के शकर्मियों को सकारात्माक रूप में प्रभावित करेगा सेहत की बात करे तू आप पिछले कुछ समय से अपनी अंतरात्मा के आवाज को उपेक्षित करते आ रही है जो आपको स्वस्त जीवन के तरीके अपनाने के लिए कह रही है आप हमेशा से जानते हैं कि क्या करना सही है लेकिन करने ही पा रहे थे आज आप इस पर ध्यान दिनगे आज आप अपना पूर्ण रूप से विशलेशन करेंगे क्योंकि आप आप और अधिगला परवाही के मूड मिन नहीं है ऐसी योश्न बनाए जिस पर आप चल पाएं आज का टिप्स आज आप अन्शान लोगों पर भरोसा ना करें जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ते रही आप करें शुब हूँ